आपकी बगिया के बहुत सारे काम होते हैं जिन्हें करना ज़रूरी होता है। पौधों का सिर्फ चलना ही ज़रूरी नहीं, अच्छे से चलना ज़रूरी होता है। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Plastic के वेस्ट मटेरियल बॉटल से बने कंटेनर सजा संवार कर हम यूज़ तो कर लेते हैं, लेकिन बालकनी पर वो अच्छे चलते हैं क्योंकि वहाँ धूप कम होती है। टेरेस पर नहीं चलते हैं, धूप की वजह से ख़राब हो जाते हैं। पर हम उन्हें यूज़ करना तो नहीं बंद करेंगे। हाँ, कुछ केयर टिप्स हम शेयर करेंगे, जैसे कि ड्रेनेज होल इसके ज़्यादा बनाने पड़ते हैं और कभी-कभी बंद भी हो जाते हैं, तो आप बाद में क्लियर कर लीजिए। दूसरी हम बात करते हैं, सर्दियों में हम कितने सारे फूलों वाले पौधे लगाते हैं, कुछ चलते हैं कुछ नहीं चलते हैं। तो उन फूलों वाले पौधों को धूप की ही ज़रूरत होती है। ऐसे प्लास्टिक के कंटेनर रखे होते हैं धूप में, और जब सीज़न चला जाता है तो खाली हो जाते हैं। अब उन्हें भरना ज़रूरी है। और जिन प्लास्टिक मटेरियल में पहले से लगे हैं वो अब टूट रहे हैं धूप की वजह से। ये देखिए क्यूट सा सदाबहार का पौधा या पेरीविंकल या विनका यहाँ पर ग्रो हुआ है। ये मेरा फेवरेट कलर है, शेड है, वाइट पर रेड डॉट, और मेरे लिए बहुत कीमती है। फ्लावरिंग कर रहा है तो अभी इसमें सीड्स नहीं बन रहे हैं, सीड्स बनेंगे तो मेरे काफ़ी प्लांट्स हो जाएंगे। फ़िलहाल हम इसी को सेव करने की कोशिश कर रहे हैं। कंटेनर तो टूट गया है, मिट्टी में हम ग्रोथ थोड़ी दे देकर कंपोस्टिंग कर करके इस प्लांट को चला रहे थे, लेकिन अब मैंने सोच लिया है कि इसको बड़ा प्लांटर देंगे। और सिर्फ चलना ही काफ़ी नहीं है, हेल्थ के साथ चलना ज़रूरी है। तो इस वजह से इसको बड़ा प्लांटर दिया है मैंने, और रूट बाउल को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना था, इस वजह से मैंने उस कंटेनर को टूट तो गया ही था, निकाल दिया है और अच्छी सी मिट्टी तैयार की है। Sand, compost, soil, rice husk, coal powder सबको तैयार करने के बाद कंटेनर में डाला गया है और अब ये अच्छी सी ग्रोथ के साथ बहुत बढ़िया तरीके से चलेंगे और, और अच्छी तरीके से फ्लावरिंग करेंगे। तो विनका की Repotting करने के बाद इस पर वाटरिंग कर देंगे, अच्छे से भर देंगे कि पानी ड्रेनेज होल से निकल जाए, और इसको एक दो दिन शेड में रखने के बाद फिर हल्की सनलाइट में रखेंगे जहाँ थोड़ी सी धूप आती हो, क्योंकि ये हाइब्रिड की तरह ही चलता है। ये देसी है, ये तो फुल सनलाइट में चलता है और सीड से कटिंग से दोनों तरह से ग्रो हो रहा है इस टाइम। तो जल्दी जल्दी से ग्रो कीजिए। ये वाइट है, प्लेन है, इस पर डॉट नहीं है, और यहाँ पर भी वाइट है और भी जगह वाइट ग्रो हो रहे हैं, पर इतने हेल्दी ये वाले प्लांट हैं, उतने ये वाले नहीं हैं। इस छोटी सी वीडियो में छोटे-छोटे केयर टिप्स आपको कैसे लगे फ्रेंड्स? अच्छे लगे हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।